इधर पे दोस्तों four different types of speed controller है दोस्तों। इधर पे आपका पहले स्टार्ट होता है अप्रॉक्स फोर एम्पियर का Speed controller, उसके बाद फाइव एम्पियर, then दस एम्पियर, then बीस एम्पियर का Speed controller. तो इस वीडियो में दोस्तों हम लोग बात करेंगे कि आ, कब कौन सा वाला Speed controller आपको यूज़ करना चाहिए, कैसे आप प्रॉपर Speed controller चूज़ करेंगे आपके motor के लिए। एंड दोस्तों इन सभी Speed controller का बारे में थोड़ा सा Details में बात करूंगा कि किस Speed controller में स्पीड का रेगुलेशन कैसा होता है, कौन सा क्वालिटी में बेटर है, कौन सा क्वालिटी में थोड़ा डाउन है। तो चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं एंड अगर वीडियो पसंद है तो ज़रूर से चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा। तो दोस्तों पहले आता है ये वाला Speed controller. ये वाला जो Speed controller दोस्तों इस पर फुल स्पीड रेगुलेशन नहीं होता, अप्रॉक्स आपका 50% आरपीएम टू 100% आरपीएम में स्पीड रेगुलेशन होता है। मतलब कि इस Speed controller में आपको 0% आरपीएम नहीं मिलेगा, ठीक है। बाकी एक ऑफ का स्विच रहता है, ये देखिए ये वाला एक ऑफ का स्विच इंक्लूड होता है, इसका जो पोटेंशियोमीटर होता है उसमें, एंड बाकी है फुल। और दोस्तों ये वाला पूरा वाटरप्रूफ होता है, तो आप इजीली इसको वाटर पंप में भी यूज़ कर सकते हो। कोई भी पानी इधर पे देखिए पूरा सील होता है, तो पानी अंदर जाने का कोई सवाल नहीं होता। एंड इसमें से ये तीनों वायर निकला हुआ रहता है क्योंकि ये पूरा Water Proof Speed Controller है। उसके बाद आता है दोस्तों ये फाइव एम्पेयर का Speed controller. ये दोस्तों जीरो से हंड्रेड परसेंट पूरा स्पीड को आपको रेगुलेट करता है and with a on off switch के साथ। एंड इसके साथ दोस्तों ये जो टर्मिनल है इस पर आपको लगाना होता है। इधर पे देखिए एम एंड एम माइनस ये इंडिकेट करता है motor का, V plus V minus indicate करता है आपका इनपुट वोल्टेज जो मैक्सिमम 35 वोल्ट तक ये रेगुलेट कर सकता है, 4 टू 35 वोल्ट। मतलब कि सपोज आप अगर 12 वोल्ट देंगे तो ये 12 वोल्ट पे रेगुलेट कर पाएगा। ऐसा ही मैक्सिमम 35 वोल्ट तक ये सर्किट काम करेगा। उसके बाद दोस्तों आता है 10 एम्पेयर का ये Speed controller दोस्तों, ठीक है। ये वाला जो Speed controller होता है थोड़ा सा दोस्तों हाई करंट का होता है। एंड एक्स्ट्रा जो फीचर्स है दोस्तों इसमें फ्यूज़ का, अगर 10 एम्पेयर से ज़्यादा करंट आ जाएगा या ओवरलोड हो जाएगा तो दोस्तों फ्यूज़ आपका ब्लो कर जाएगा एंड सर्किट आपका सेव होगा। अभी देखिए इस पे जो पोटेंशियोमीटर दिया हुआ, दिया हुआ रहता है उसमें किसी भी टाइप का आपका ऑन ऑफ स्विच नहीं होता, ठीक है। नॉर्मल एक पोटेंशियोमीटर होता है ये। एंड दोस्तों इस पे देखिए इधर है motor का दोनों एंड पावर लिखा हुआ रहता है, पावर मतलब आपका इनपुट सेक्शन मतलब इनपुट पावर। ये वाला जो सर्किट है दोस्तों अप्रॉक्स मैक्सिमम 40 वोल्ट तक काम करता है, ठीक है। उसके बाद आता है आपका 20 एम्पेयर का ये सर्किट मॉड्यूल। इसमें दोस्तों सेम फ्यूज प्रोटेक्शन दिया हुआ रहता है एंड एक एलईडी इंडिकेटर भी है एक्स्ट्रा। एंड दोस्तों इसका जो आपका रेगुलेशन का नॉब दिया रहता है वो दोस्तों देखिए अलग से एक पिन से आप चाहे तो इस पिन को रिमूव भी कर सकते हो या इधर पे अटैच कर, कर सकते हो। जहाँ पे 10 एम्पेयर में भी जो ये वाला प्रोब रहता है ना, इसमें भी आप ऐसा एक पोटेंशियोमीटर लगा के अगर आपको मतलब थोड़ा सा लंबा हुआ चाहिए ये वाला नॉब से तो ऐसा कर सकते हो सेम।
बाकी ये वाला Speed controller थोड़ा सा हैवी है, ये 20 एम्पियर का Speed controller है। एंड इधर पे भी देखिए लिखा हुआ रहता है motor का एंड पावर का, सेम ये भी अप टू 40 वोल्ट तक काम करता है दोस्तों। एंड दोस्तों आप में से और एक कन्फ्यूजन चलता है कि बहुत सारे लोग पूछते हैं कि भाई Speed controller से स्पीड इंक्रीज होता है क्या? ऑब्वियसली स्पीड इंक्रीज होता है, मगर मैक्सिमम जितना स्पीड आपका motor का है उतना। सपोज एक 12 वोल्ट बैटरी के साथ आपने motor को कनेक्ट किया है तो सपोज आपको बैटरी से motor में 6000 आरपीएम मिल रहा है, इसका मतलब Speed controller से भी आपको मैक्सिमम 6000 ही मिलेगा। ये बस आपका 0 टू 6000 के अंदर वेरी करेगा आपका स्पीड को, ना कि 6000 को इंक्रीज करेगा। Speed controller कभी भी आपका स्पीड इंक्रीज नहीं करता, बस 0 से लेकर मैक्सिमम आरपीएम को रेगुलेट करता है, ठीक है। तो अभी हम लोग क्या करेंगे कि मेरे पास अभी दो motor है, एक आपका नॉर्मल Dc motor जिसका 775 बियरिंग वाला अप्रॉक्स 6000 के करीब आरपीएम है, एंड एक है गियर motor पावरफुल 200 आरपीएम का। दोनों का हम लोग रेगुलेट करेंगे यूजिंग एडाप्टर। तो जो वाला एडाप्टर यूज़ कर रहे हैं हम लोग वो है आपका 12 वोल्ट 5 एम्पियर का। तो इधर पे मैंने देखिए पहले वाली Speed controller को कनेक्टेड किया है 12 वोल्ट 5 एम्पियर के एडाप्टर के साथ, एंड मैंने motor को कनेक्ट किया है, ये 775 बियरिंग motor है। तो मल्टीमीटर में आप लोगों को इधर पे करंट का वैल्यू देखने को मिलेगा, क्योंकि जो ये चारों Speed controller ही स्पीड को कंट्रोल करते हैं आपका करंट को वेरी करके, ना कि वोल्टेज को वेरी करके, ठीक है। तो इधर पे जो स्पीड वेरी हो रहा है उसके अकॉर्डिंग देखिएगा इधर पे करंट वेरी होगा, तो आप लोगों को इजीली पता चल जाएगा कि कौन सा Speed controller कैसे करंट को रेगुलेट करता है, कितना step by step current increase या डिक्रीज होता है, ठीक है। तो ये पहले वाला Speed controller है, तो चलिए इसको पहले ऑन करते हैं। तो देखिए ऑन करने के स्टार्टिंग स्टार्ट ऑन करने के बाद ही देखिएगा एक मिनिमम स्पीड पे रोटेट कर रहा है, अगर करूँगा तो ऑफ, तो ये वाला स्पीड इसका मिनिमम होगा, ठीक है। अभी मैंने ये वाला गियर motor का अटैच किया है। सेटअप सेम है दोस्तों जैसा कि पहले था आपका, ये Speed controller उसके साथ एडाप्टर motor एंड अभी हम इसको एम्पियर प्रोब में डाल देंगे, ठीक है। तो चलिए Speed controller को पहले ऑन करते हैं। देखिए धीरे धीरे मैं इसको ऑफ कर रहा हूँ, तो ये motor को स्टार्ट कर रहा है अराउंड आपका point two three two hundred two hundred thirty milli amps पे।
अभी गियर motor के साथ टेस्ट करेंगे। अभी 10 एम्पियर का Speed controller कनेक्टेड है, मैक्सिमम अभी। सो गियर motor टेस्ट कर रहा है अभी। तो अभी 20 एम्पियर कनेक्टेड है। विथ गियर motor के साथ।
तो अगर ये फोर Speed controller का आपका Details- Connection Diagram देखना है तो दोस्तों उसका लिंक मैंने वीडियो डिस्क्रिप्शन से डाल दिया है। एंड अगर फुल स्पेसिफिकेशन जानना है तो उसका भी लिंक वीडियो डिस्क्रिप्शन बॉक्स में है, तो आप उधर पे जाके क्लिक करिएगा तो आपको पूरा सर्किट डायग्राम एंड स्पेसिफिकेशन मिल जाएगा। अभी दोस्तों बात है कि ये चारों Speed controller को ये सब टेस्ट करके हम लोगों को क्या मिला। पहले तो बात देखिए कि ये वाला Speed controller का जो रेगुलेशन है उससे ये वाला अच्छा है थोड़ा सा क्वालिटी पे, एंड इससे मुझे लगा ये दोनों बहुत ही अच्छा, मतलब स्पीड का जो रेगुलेशन है वो बहुत ही अच्छा करता है ये वाला दो Speed controller, ठीक है, ये दोनों के मुकाबले में सेम एम्पेयर में अगर हम लोग डिटरमाइन करेंगे तो, ठीक है। अभी ऑब्वियसली दोस्तों फाइव एम्पेयर का और ये टेन एम्पेयर के तो जो ज़्यादा अच्छा स्पीड कंट्रोल करना ही चाहिए। बाकी का दोस्तों जो सेकेंड पॉइंट है वो है दोस्तों देखिए ये वाला जो Speed controller है ना ये पूरा देखिए एस एम डी बेस्ड है, ठीक है। इधर पे अगर कोई भी आपका पार्ट्स ख़राब हो गया, टूट गया या फिर जल गया तो इसको रिपेयरिंग करना बहुत ही ज़्यादा दिक्कत वाली बात है। जहाँ पे ये वाला जो Speed controller इधर पे देखिए ये सब पार्ट्स सोल्डरिंग किया हुआ है एंड एस एम डी वाला नहीं है, तो आप लोग इजीली इसको मतलब डी सोल्डर करके रिमूव करके अगर एक नया वाला बिठा देंगे तो ये सामान ठीक हो जाएगा। सेम केस दोस्तों इसमें भी है, मगर ये वाला Speed controller पूरा सील्ड है तो इसको रिपेयरिंग का कोई चांस ही नहीं। अगर मतलब ख़राब हो जाएगा तो आपको इसको फेंक देना पड़ेगा क्योंकि ये पूरा वाटर प्रूफ एंड सील्ड आपका है, ठीक है। तो ये रहा ये तीनों का बेसिक एक डिफरेंस। अभी दोस्तों बात करते हैं कि Speed controller कैसे चूज़ करेंगे। दोस्तों देखिए Speed controller का मेन जो कॉस्ट, मेन जो चीज़ होता है वो होता है दोस्तों एम्पियर, ठीक है। अभी कोई भी आप जब पावर सप्लाई यूज़ करते हो तो देखिएगा उधर पे आपका एम्पियर रेटेड होगा ऑब्वियसली। लाइक दोस्तों इधर पे देखिए आउटपुट का एम्पियर हम लोगों को देखना होता है, इनपुट तो इसी लाइन का होता है। आउटपुट में देखिए ट्वेल्व वोल्ट फाइव एम्पियर, ये वाला जो एडाप्टर है फाइव एम्पियर रेटेड है। तो अगर इसके लिए हम लोगों को कोई Speed controller चाहिए तो हम लोग ये वाला Speed controller को ऑब्वियसली लेंगे। मगर दोस्तों कुछ कुछ टाइम क्या होता है कि हम लोगों का जो एडाप्टर फाइव एम्पियर का है वो फाइव एम्पियर से भी ज़्यादा करंट देता है। लाइक ये वाला एडाप्टर बहुत ही अच्छा है, ये सिक्स टू सेवन एम्पियर तक करंट देता है, इसलिए मैं इस एडाप्टर के साथ ऑलरेडी दस एम्पियर का Speed controller को रिकमेंड करता हूँ। बाकी आपका एम्पियर जैसा होगा, लाइक आप सपोज आप एक एस एम पी यूज़ कर रहे हो जहाँ पे ट्वेल्व वोल्ट दस एम्पियर का आपका करंट है तो आप लोग टेन एम्पियर का Speed controller यूज़ कर सकते हो। ट्वेल्व वोल्ट ट्वेंटी एम्पियर का हुआ तो ट्वेंटी एम्पियर का Speed controller. अभी बैटरी अगर यूज़ करेंगे तो एम्पियर कैसे पता चलेगा? देखिए बैटरी में आपको क्या करना पड़ेगा कि जो आप लोड ले रहे हो ना उसके हिसाब से आपको करंट चूज़ करना होगा। सपोज आप ये वाला एक motor यूज़ कर रहे हो, ठीक है। अभी ये वाला motor मैक्सिमम दो से ढाई या मैक्सिमम थ्री एम्पेयर तक करंट कंज्यूम करता है लोड पे, तो इसके लिए हम लोग ये फाइव एम्पेयर का Speed controller यूज़ करेंगे, सबसे अच्छा होता है, सिंपल। अगर ये बैटरी से भी कनेक्ट करेंगे तब भी तो लोड के डिपेंड, अगर टोटल बैटरी से लोड आपका फाइव एम्पेयर का हुआ तो आप ये वाला यूज़ कीजिए, इस या फिर ये वाला दस एम्पेयर का फाइव एम्पेयर के ऊपर हुआ तो ये वाला।
अभी दोस्तों ये Speed controller में से सिर्फ आपका motor ही नहीं, आप कोई भी Dc एक्सेसरीज को रेगुलेट कर सकते हो। मतलब उसका सपोज motor हुआ तो स्पीड कम ज़्यादा, एलईडी हुआ तो उसका जो ब्राइटनेस है वो कम ज़्यादा, ऑल थिंग्स आप दोस्तों इससे कर सकते हो ऑब्वियसली दोस्तों, बहुत ही ईजिली। एंड दोस्तों अगर लॉन्जिविटी बात करेंगे कि कौन सा Speed controller कैसा आपका लाइफ है, तो दोस्तों आ, मैं बोलूँगा कि इसके मुकाबले मैंने जो मतलब खुद जो आ, फेस किया है कि ये वाला Speed controller के मुकाबले ये वाला Speed controller बहुत ही ज़्यादा अच्छा था। मैं ऑलवेज ये वाला दस एम्पियर का रिकमेंड करता हूँ कि ये बहुत ही लंबा लाइफ स्पैन होता है इसका, ठीक है। अभी motor के लिए सपोज आप अगर five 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 motor use करते हो तो ये वाला और ये वाला, ये दोनों Speed controller यूज़ कीजिए। 775 के लिए ऑलवेज आपका दस एम्पियर का Speed controller यूज़ कीजिए। और अगर आपका दो पीस से ज़्यादा 775 motor हुआ, टू या उससे ज़्यादा, तो बीस एम्पियर का यूज़ करेंगे तो सबसे अच्छा रहता है। कोई भी आपका वाटर पंप हो या spray pump हो, उसमें ऑलवेज दोस्तों इस टाइप का Speed controller यूज़ किया जाता है, क्योंकि वाटर पंप में दोस्तों पानी का पानी आ सकता है, तो इस टाइप इस टाइप का यूज़ करना मना है, तो ऐसा सील्ड वाला Speed controller सबसे बेटर होता है। एंड दोस्तों अगर आप बोलेंगे कि इसमें तो पूरा स्पीड रेगुलेट ही नहीं होता, तो दोस्तों मिनिमम जो स्पीड है वही पंप के लिए अच्छा होता है। एकदम दस या बीस परसेंट स्पीड पे दोस्तों पंप ऑपरेट भी नहीं करता, ठीक है। तो आशा करते हैं कि ये वाला वीडियो दोस्तों आपको पसंद आए एंड फुल Details में आप लोगों को पता चल जाएगा कि कौन सा Speed controller कहाँ पे यूज़ करना है, कैसे Speed controller चूज़ करना है। बाकी दोस्तों वोल्टेज का कोई दिक्कत नहीं, ये सभी Speed controller 12 वोल्ट से 24 वोल्ट तक काम इजीली करता है, ठीक है। तो वोल्टेज को लेकर कोई दिक्कत नहीं है। बाकी दोस्तों ये वाला ये वाला Speed controller मिनिमम दोस्तों नाइन वोल्ट चाहिए ये दोनों को पावर देने के लिए, और ये वाला दोस्तों आपका 4.5 वोल्ट पे ही काम करता है, ठीक है। ये रहा दोस्तों सिंपल एंड बेसिक डिफरेंस। आशा करते हैं कि दोस्तों वीडियो आप लोगों को पसंद है एंड नॉलेजेबल है। तो अगर कोई भी कन्फ्यूजन है तो ज़रूर से कमेंट कर दीजिएगा, मैं जल्द से उसका रिप्लाई दे दूंगा दोस्तों। बहुत जल्दी मिलता हूँ एक नया रिएक्शन वीडियो के साथ, तब तक के लिए बने रहिएगा एंड सब्सक्राइब जरूर से कर दीजिएगा। Bye bye.